इस वक्त इंटरनेट के ऊपर आपको जितनी रेसिपीज मिल रही हैं ना होममेड बाउंटीज की, सारी की सारी प्री फॉर्म्ड chocolate से बनी हुई हैं, जिसको chocolate कंपाउंड भी कहते हैं। और हम सबको पता ही है जो कंपाउंड्स होते हैं, जो chocolate प्री फॉर्म्ड chocolate होती है, इसके अंदर ऑलरेडी इन्होंने वेजिटेबल ऑयल्स, टॉक्सिन्स और बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं वो डाले होते हैं। तो ये चीज़ें हमें नहीं चाहिए। ये वाली जो बाउंटी बार है ना, ये आपको बिल्कुल टॉक्सिन फ्री जो है वो मिलेगी। स्क्रैच से मैं आपको बनानी बताऊंगी कि किस तरह बना सकते हैं। और आप भी अगर ऐसी मजीद chocolate रेसिपीज देखना चाहते हैं जो कि gluten-free हो, sugar-free हो और जिनको खाने से ना आपका वेट बढ़े और ना ही आपकी शुगर बढ़े, तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे मीठे और chocolates की रेसिपीज शेयर करती रहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे sugar-free, gluten-free और टॉक्सिन फ्री बाउंटी बार।
तो स्टार्ट करने से पहले ना मैं आपको दिखा दूँ ये इसकी क्या ताकत क्या है इसकी <laughs> बाउंटी बार की। ये देख लीजिए, मैं खाने से पहले अपना शुगर लेवल चेक कर रही हूँ। ये देख लीजिए मेरा 93 आया ना। अब ये एक बार मैंने ली है और एक बार मैंने खाई है, ठीक है। ये पूरी खा के तो ठीक है, जब ये एंड हो गया ना तो इसके बाद मैं अपना टाइमर जो है ना स्टार्ट करूँगी एक घंटे के लिए, क्योंकि एक घंटा वो टाइम है जिसके अंदर आपकी मैक्सिमम शुगर जो चीज़ रेज़ कर सकते हो एक घंटे में आती है। तो ये अब मैंने दोबारा एक घंटे बाद देख लें टाइमर बज गया। अब ये देखें दोबारा मैंने चेक किया और अब ये 92 आया।
चलिए अब मैंने आपको बता दिया ना ये chocolate कितनी ताकतवर है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी सीक्रेट रेसिपी क्या है।
तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए कोकोनट मिल्क। मैं ये कैंड कोकोनट मिल्क यूज़ कर रही हूँ। अगर आप घर में बना हुआ कोकोनट मिल्क है आपके पास तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने डाला है खोपरा, और ये जो खोपरा है ना इसके अंदर हमने इसको पकाना है यहाँ तक कि ये जो दूध है ना ये आधा रह जाए। ये साथ ही मैं वनीला बीन डाल रही हूँ। अगर आपके पास वनीला एसेंस है आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन ये कि वनीला बीन्स हेल्दी होती हैं क्योंकि इसके अंदर कोई टॉक्सिन या सॉल्वेंट्स होते हैं वो यूज़ नहीं होते। अब ये साथ ना मैं कोकोनट मिल्क पाउडर डाल रही हूँ और ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, चाहें तो ना डालें। लेकिन ये देख लें जो कोकोनट मिल्क पाउडर आप डालें उसके अंदर शुगर्स वगैरह नहीं होनी चाहिए। इंग्रेडिएंट्स हमेशा पढ़ के आपने कोकोनट मिल्क पाउडर जो है ना वो लेना है। और अब बारी आ गई है स्वीटनर की। स्वीटनर मैं डाल रही हूँ stevia. अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हनी भी डाल सकते हैं। हनी अगर डालनी है ना तो फिर आपको पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसको अच्छी तरह मिक्स करके ये तकरीबन आपने तीन चार मिनट पकाना है ना तो ये सारा खोपरा इस जो दूध है ना इसको अब्जॉर्ब कर लेगा। ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको कहाँ से मिल सकते हैं ये आप सारे मैं दराज के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी आपको, ताकि कोई मुश्किल ना हो ये बनाने में। ये बहुत आसान रेसिपी है और बहुत आराम से घर में बन जाती है। बहरहाल ये देख सकते हैं आप तकरीबन 10 मिनट बाद ना ये हमारा अमेज़ा इस तरह का बन गया है। ये अगर आप चूल्हे से उतार के ठंडा कर लेना तो ये होल्ड शेप होल्ड करता है। ये देख लें, ये मैंने एक स्कूप लिया और इससे मैं बाउंटी बार्स की शक्ल इसको दे रही हूँ, क्योंकि हमने ना पहले ये बार्स इस तरह की शेप में बना के तो फ्रीज़ करनी है।
अच्छी तरह फ्रीज़ करने के लिए कम अज़ कम कम अज़ कम इसको ओवरनाइट नहीं तो आपने तीन चार घंटे फ्रीज़र में रखना है।
ये जो सारा मिक्सचर था ना, इससे तकरीबन थर्टी bounty bars इस तरह की बन गई। मैंने फ्रीज़र में रख दी और जब मेरा दिल चाहता है ना chocolate खाने के लिए तो मैं फ्रीज़र से तकरीबन दस निकाल लेती हूँ और उसकी कोटिंग जो है ना वो मैं आपको बताती हूँ वो मैं कैसे बनाती हूँ। तो कोटिंग के लिए ना मैं ले रही हूँ cocoa butter, ठीक है। अभी मैंने फिफ्टी ग्राम्स लिया है। इसको ना मैंने माइक्रोवेव में रख के या डबल बॉयलर के ऊपर मेल्ट करके आप रख लें। आप चाहें तो कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन कोकोनट ऑयल से बनी chocolate जो होगी ना वो स्टेबल नहीं होती है, वो पिघलती रहती है रूम टेम्परेचर के ऊपर। इसके अंदर इसी मिकदार में cocoa powder जो है ना वो डालना है हमने, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट chocolate हमारी तैयार हो रही है। बाज़ार में आपने देखा इवन जो नाइन्टी परसेंट lindt chocolate होती है वो कितनी महंगी होती है, और ये अब हमने हंड्रेड परसेंट chocolate बना ली है क्योंकि इसके अंदर जो बाकी की चीज़ें ना थोड़ी थोड़ी हैं। देखें थोड़ा सा वनीला मैंने डाला है, थोड़ा सा stevia डाला है, ये इवन वन परसेंट भी नहीं होता। और अब ये जो साथ में डाल रही हूँ ना EGCG है। ये जो EGCG है ना ये हंड्रेड परसेंट ऑप्शनल है। अगर आप ये नहीं डालेंगे ना तो भी आपकी chocolate की जो शुगर लोअरिंग क्वालिटी है ना वो उतनी रहेगी। EGCG basically stem cell booster है, इसलिए मैं डाल रही हूँ।
और ये EGCG basically green tea में होता है, लेकिन आपको ग्रीन टी के ना पाँच कप रोज़ाना पीने पड़ेंगे अगर आपको ये रिक्वायर्ड अमाउंट जो है ना ये चाहिए तो। तो ये बहुत अच्छा antioxidant है, तो ये मैं अपनी chocolate में ही डाल रही हूँ। ना सिर्फ ये कि इससे वेट लॉस होता है, बल्कि ये ब्रेन बूस्टर है कि आपकी दिमागी सलाहियत है ना उसको बढ़ाता है।
और चूँकि EGCG most effective तब होता है जब उसके साथ थोड़ी सी कैफीन हो, इसीलिए अल्लाह ताला ने ना ग्रीन टी के अंदर जिसमें थोड़ी सी कैफीन है इसके अंदर ये EGCG रखा हुआ है। तो जो chocolate होती है उसमें भी थोड़ी सी कैफीन होती है, तो इसलिए हम chocolate के अंदर EGCG डाल रहे हैं ताकि उसके मैक्सिमम बेनिफिट्स मिलें।
दूसरा ये lecithin है, ये भी ऑप्शनल है, ये भी इसके बगैर भी ये बन जाती है, लेकिन lecithin से ना थोड़ी स्मूथ टच आएगी आपकी chocolate के अंदर। और lecithin सिर्फ इमल्सिफाइड नहीं है कि chocolate को स्मूथ करता है, इसके अपने हेल्थ बेनिफिट्स हैं। ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, ब्रेन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, जिनको फैटी लिवर वगैरह नहीं है उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन lecithin लेते हुए ये आपने देखना है कि वो ये हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स का सस्ता lecithin नहीं होना चाहिए, सनफ्लावर का जो lecithin है ना वो सबसे अच्छा था, वो आपने लेना है और वही मैं डाल रही हूँ। तो बहरहाल ये आप देख लें कि मैंने मिक्स कर लिए और ये जो अब मेरी chocolates हैं इनको मैंने कोट करना है। ये जो फ्रोज़न है ये आप से देख सकते हैं फ्रीज़र में से मैंने निकाली है, बस ये मैं डालती हूँ और एकदम से ऐसे chocolate कोटिंग ऊपर हो जाती है।
अगर तो आपने ये जो हंड्रेड परसेंट chocolate बनाई है ये रूम टेम्परेचर के ऊपर है, और ये जो कोकोनट के मोल्ड हमने बनाए ये फ्रोज़न है ना, तो ये एकदम से आप chocolate में डालेंगे ना तो एकदम से ये कवर हो जाएंगे। bounty chocolates तो हमारी रेडी हैं, आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसके ऊपर डेकोरेशन करना चाहते हैं ना तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा cocoa butter और cocoa powder अगेन बराबर मिकदार में लिया है और इसको मिला के मैंने ना इसकी कोटिंग जो है ना वो बना ली है। फिर से जो cocoa butter है ना उसको मैंने माइक्रोवेव में ये मेल्ट करके ये मैं डाल रही हूँ, इसके ऊपर जो cocoa powder है वो डाल रही हूँ और ये जो मेरा stevia स्वीटनर है ना ये मैं डाल रही हूँ। ये सबको उसी तरह ब्लेंडर से मिक्स करके इसके अंदर मैंने वो जो EGCG और बाकी चीज़ें ना वो नहीं डाली हैं, बाकी नॉर्मल वो उसी तरह ही है। ये थोड़ी सी क्वांटिटी जो है ना सिर्फ ये डेकोरेशन के लिए है, ये इसके लिए ये देख लें, मेरे पास जिप लॉक बैग है, इसके अंदर मेरी ये जो chocolate है ये मैं डाल रही हूँ।
अगर आपके पास पाइपिंग बैग है ना, आप उसके अंदर भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन ये कि मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि ये आप घर की चीज़ों से बना सकते हैं। ये जिप लॉक बैग में मैंने ना स्क्यूअर से ऐसे सुराख कर लिया। अगर आपके पास तेज़ कैंची या छुरी आप उससे भी कर सकते हैं। बस इसके ऊपर जो चॉकलेट बनाई है ना, उसके ऊपर आपने कचमुच होना जो है ना वो मचा देना है इसके ऊपर। ये जितना ये ड्रिजल आपका होगा ना केयर फ्री, उतनी आपकी अच्छी ये टॉपिंग आएगी ऊपर से। अगर आपके साथ बच्चे हैं और वो ये चॉकलेट बना रहे हैं तो ये काम तो वो बहुत शौक से मज़े से करेंगे, और अगर वो ये काम करेंगे ना तो खाएंगे भी बहुत मज़े से। और ये जो डिब्बा आप देख रहे हैं ना, ये मेरे मोबाइल का डिब्बा है। इसके ऊपर मैंने क्राफ्ट पेपर चढ़ा के तो इसको चॉकलेट का डिब्बा जो है ना वो बना दिया। देखें चॉकलेट्स का जो मज़ा है ना वो सिर्फ उसके जायके में नहीं, उसकी प्रेजेंटेशन में भी है। देखें मैं अंदर से भी आपको काट के दिखाती हूँ। देखें अंदर से बिल्कुल ओरिजिनल बाउंटी है, इसके अंदर कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी कि ये बाउंटी नहीं है या बाउंटी लग नहीं रही है। इसको अच्छी तरह प्रेजेंट करें खूबसूरत तरीके से, कोई शक नहीं है कि लोग इसको मज़े से ना खाएं। एक और प्रेजेंटेशन आइडिया ये भी है कि अगर आप हर चॉकलेट को इस तरह एक इंडिविजुअल रैपर के अंदर डाल दें और इसके ऊपर कोई स्टिकर लगा दें लव you का, ये मेरे पास है हैंडमेड विद लव, ये मैंने स्टिकर इसके ऊपर लगा दिया। अब ये अगर आप अपने हस्बैंड को देंगे ऑफिस में या अपने बच्चों को दें स्कूल में, तो वो खुशी खुशी खाएंगे भी और अपने दोस्तों को भी दिखाएंगे, और ना सिर्फ आपकी तारीफ़ करेंगे बल्कि आइंदा भी आप जो चीज़ उनको देंगे ना वो खुशी खुशी शौक़ से खाएंगे। उन्हें तो नहीं पता ना EGCG क्या है, lecithin क्या है, आ, ये तो आपको पता है, आपको उनकी अच्छाई बुराई का उनसे ज़्यादा आपको पता है। तो ये आपने इनिशिएटिव लेना है कि आप उन्हें बताएं और उनको ऐसे खाने खिलाएं। और जितनी शॉर्टेज है ना मार्केट में इस तरह की sugar free healthy चीज़ों की, उस लिहाज से तो आप रातों रात मिलियनेयर हो सकते हैं अगर आप इसको कारोबार की तरह स्टार्ट करें। तो बहरहाल मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपने ये बनाया, किस तरह बनाया, क्या प्रेजेंटेशन की है आपने। अपना ख्याल रखिएगा, आइंदा मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।